Hello friends, good morning all of you. I am Devi Singh sir. आज फिर आपके लिए लेकर के आए हैं 28 मई सन 2020 के कुछ करंट अफेयर्स। फ्रेंड्स, यहाँ पर भारत और विदेश से संबंधित अफेयर्स के सवाल और जवाब हिंदी में प्रकाशित किए गए सभी करंट अफेयर्स प्रश्नोत्तरी आने वाली SSC, UPSC, bank, railway clerk, PO परीक्षाओं के लिए सहायक होंगे। 28 मई 2020 करंट अफेयर्स के बारे में यदि आपका प्रश्न है तो कृपया कमेंट के जरिए हम तक पहुंचाएं। फ्रेंड्स, यहां पर चलते हैं हम अपने करंट अफेयर्स की तरफ। तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, यहाँ पर दिया हुआ है, भारती टेलीकॉम ने कितने करोड़ रुपए में एयरटेल में 2.75 फीसदी हिस्सेदारी संस्थागत निवेशकों को बेचने की घोषणा की है? इसका फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा आपका फोर्थ, 8,433 करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, कोरोना संकट के बीच कौन विश्व का तीसरा सबसे अमीर शख्स बन गया है? फ्रेंड्स, इसका आंसर है आपका यहाँ पर मार्क जुकरबर्ग। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर, चार धाम की यात्रा को सुखद बनाने के लिए किस राज्य में बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन की टीम ने चंबा के नीचे 440 मीटर लंबी सुरंग बनाई है? ये कौन सा राज्य है फ्रेंड्स? यहाँ पर इसका आंसर आपका हो जाएगा उत्तराखंड। नेक्स्ट है आपका, भारत का कच्चा इस्पात उत्पादन वर्ष 2020 के किस महीने में पैंसठ प्रतिशत गिरकर 31.3 लाख टन आ गया है? फ्रेंड्स, इसका आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर अप्रैल। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर, फेसबुक ने हाल ही में कौन सा नया वीडियो कॉलिंग ऐप लॉन्च किया है? इसका आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा कैचअप। नेक्स्ट है आपका, ओला इलेक्ट्रिक ने किस वर्ष तक भारतीय बाज़ार में अपना इलेक्ट्रिक स्कूटर लॉन्च करने की घोषणा की है? तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका आंसर हो जाएगा 2021। नेक्स्ट है आपका, 28 मई को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? 28 मई को आज ही के दिन कौन सा दिवस मनाया जाता है फ्रेंड्स? इसका आंसर आपका हो जाएगा मासिक धर्म स्वच्छता दिवस। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर, डेब्यू वनडे में हैट्रिक विकेट किस देश की टीम के तेज गेंदबाज सेहान मधुशंका को बोर्ड ने निलंबित कर दिया है? फ्रेंड्स, इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर, अमेरिका ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए किस देश को हाल ही में 60 लाख डॉलर की मदद देने की घोषणा की है? तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो आंसर होगा ये हो जाएगा आपका पाकिस्तान। यहाँ पर ये पाकिस्तान हो जाएगा फ्रेंड्स आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, हाल ही में किस देश ने अपने पहले मानव रहित ड्रोन हेलीकॉप्टर का परीक्षण किया है? तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स चीन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय ने प्रसिद्ध मूर्तिकार चित्रकार खालिस्तान की 115वीं जयंती के उपलक्ष्य में ऑनलाइन प्रदर्शनी का आयोजन किया। तो इसका आंसर फ्रेंड्स आपका हो जाएगा यहाँ पर राम किंकर बैज। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी ने Narmada basin projects company limited के साथ किस राज्य में क्रियान्वित होने वाली विभिन्न विद्युत परियोजनाओं के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उस स्थान का नाम बताइए जहां सेना कमांडरों के सम्मेलन में रसद और मानव संसाधनों से संबंधित अध्ययन सहित परिचालन और प्रशासनिक मुद्दों से संबंधित विभिन्न पहलुओं पर विचार विमर्श शुरू किया है। फ्रेंड्स यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा नई दिल्ली। नेक्स्ट है आपका, अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय के प्रमुख कार्यक्रम हुनर हाट को सितंबर 2020 में किस विषय पर आयोजित किया जाएगा? तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपका आंसर हो जाएगा लोकल टू ग्लोबल। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर, किस राज्य के विज्ञान विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने वन धन योजना कोविड नाइन्टीन के बाद के सबक का आयोजन भारत सरकार के जनजातीय मामले मंत्रालय के ट्रिफेड के सहयोग से मिलकर किया गया है? इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट है आपका, केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने हिमाचल प्रदेश के किस जिले में चारधाम कनेक्टिविटी परियोजना के तहत 440 मीटर लंबी सुरंग का उद्घाटन किया है? फ्रेंड्स यहाँ पर आपका हो जाएगा इसका आंसर चंबा। नेक्स्ट है, शास्त्रीय संगीतकार का नाम बताइए जो हिंदुस्तानी के साथ साथ कर्नाटक संगीत पर भी अच्छी कमांड रखती थी और जिन्हें उभयगण विदुषी की उपाधि से सम्मानित किया जा चुका है, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। कौन है फ्रेंड्स वो? वो हैं श्यामला जी भावे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने वर्ष 2020 के लिए प्रतिष्ठित NIPLA inventor of the year award जीता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका राजीव जोशी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, उस बीमा कंपनी का नाम बताइए जिसने प्रधानमंत्री वय वंदना योजना संशोधित 2020 शुरू करने की घोषणा की है, जो वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक सामाजिक सुरक्षा योजना है। इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा भारतीय जीवन बीमा निगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, उस भारतीय सेना अधिकारी का नाम बताइए जिसे वर्ष 2019 के UN military gender advocate of the year award से सम्मानित किया जाएगा।
यहाँ पर फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा आपका major Suman Gawani. Next question है आपका यहाँ पर, उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे भारत सरकार ने नाइजर गणराज्य में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त किया है। इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा फ्रेंड्स प्रेम के नायर। नेक्स्ट है आपका इंटर मिलान के पूर्व कोच का नाम बताइए जिन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे में U E F A cup महिमा में रोनाल्डो प्रेरित टीम का नेतृत्व किया था। यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा गेगी सेमोनी। यहाँ पर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका गेगी सेमोनी। नेक्स्ट है आपका यहाँ पर भारत सरकार द्वारा पश्चिम बंगाल में चक्रवात से प्रभावित तत्काल राहत गतिविधियों को शुरू करने के लिए पुनर्वास पैकेज के तहत कितनी वित्तीय सहायता की राशि की घोषणा की गई है? फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा एक हज़ार करोड़ रुपए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, उस कॉलिंग एप्लीकेशन का नाम बताएँ जिसे हाल ही में सोशल मीडिया दिग्गज प्लेटफॉर्म फेसबुक द्वारा लॉन्च किया गया है। फ्रेंड्स इसका आंसर आपका हो जाएगा कैचअप। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, भारत सरकार द्वारा ओडिशा में चक्रवात से प्रभावित तत्काल राहत गतिविधियों को शुरू करने के पुनर्वास पैकेज के कितनी वित्तीय सहायता की राशि की घोषणा की है फ्रेंड्स? यहाँ पर आपका जो हो जाएगा ये हो जाएगा यहाँ पर फ्रेंड्स एक हज़ार करोड़ रुपए, ये आपका यहाँ पर हो जाएगा फ्रेंड्स। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ कुछ अतीत के झरोखों से हम क्वेश्चन लेकर के आए हैं फ्रेंड्स। नेपाल में 240 साल पुरानी राजशाही का अंत हुआ था आज ही के दिन। आज ही के दिन 28 मई को ही 2008 में नेपाल में पिछले 240 सालों से चली आ रही राजशाही का अंत हो गया। संविधान सभा ने नेपाल को संघीय लोकतांत्रिक गणराज्य घोषित किया है फ्रेंड्स। नेक्स्ट हम अतीत के झरोखों से आपको बता देते हैं, आज ही के दिन 28 मई को ही पाकिस्तान ने पहली बार परमाणु परीक्षण किया। आज ही के दिन उन्नीस सौ अट्ठानवे में पाकिस्तान ने बलूचिस्तान के चगाई में परमाणु परीक्षण किया, जिसके बाद अमेरिका और जापान सहित कई देशों ने उस पर आर्थिक प्रतिबंध लगा दिए। इससे कुछ दिन पहले ही भारत ने अपना दूसरा परमाणु परीक्षण किया था फ्रेंड्स। नेक्स्ट है आपका, आज ही के दिन 28 मई को ही भारत माँ के सच्चे सपूत थे वीर सावरकर का जन्मदिन फ्रेंड्स आज है। आज ही के दिन अठारह सौ तिरासी में विनायक दामोदर सावरकर का जन्म नासिक के भागुर में हुआ। वे महान क्रांतिकारी चिंतक, लेखक और दूरदर्शी राजनेता थे। वीर सावरकर के नाम से प्रसिद्ध हैं। क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत की स्थापना स्थापना की क्रांतिकारी गतिविधियों में शामिल रहे। लंदन में प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की स्वर्ण जयंती मनाई। 1925 में आरएसएस के संस्थापक डॉक्टर हेडगेवार से मुलाकात हुई। अखंड भारत के पक्ष में रहे। हिंदू महासभा के अध्यक्ष बने। दो बार आजीवन कारावास की सजा हुई। 26 फरवरी 1966 को उनका निधन हो गया फ्रेंड्स। तो यहाँ पर वीर सावरकर हमारे यहाँ पर क्रांतिकारी थे, उनका जन्मदिन है, हम उनको तहे दिल से श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं फ्रेंड्स। तो ये हमारे आज के कुछ करंट अफेयर्स थे अतीत के झरोखों के साथ। फ्रेंड्स, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.